हेलो एवरीवन, देखिए आज की वीडियो में करेक्शन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे डिस्कस करते हैं। डेट एक्सटेंड हो गई थी फॉर्म फिलअप करने की। लास्ट डेट फॉर्म फिलिंग की जो है ये है टेंथ फैब, एंड पेमेंट की भी लास्ट डेट जो है ये टेंथ फैब है। एंड करेक्शन की लास्ट डेट कब है? तो अभी जो प्रीवियस नोटिफिकेशन आया था एनटीए की तरफ से उसमें केवल लास्ट डेट मेंशन है। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि करेक्शन डेट की लास्ट डेट कब है, थर्टीन फैब है। तो स्टार्टिंग ये कब से होगा? तो जैसे ही आपका ये लास्ट डेट ओवर हो रहा है ना फॉर्म फिलअप करने की, ये आज लास्ट डेट है, नाइन पी एम तक फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। इलेवन फिफ्टी पी एम तक जो है आप फी पेमेंट कर सकते हैं। तो आप समझ लीजिए इलेवन से जो है आप करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है ना। वो आपके पोर्टल पे शो होगा, एडिट का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे आप इसको ऐड ऑन कर सकते हैं। एंड अब बात करते हैं कि कुछ आपके मेजर डाउट थे उसको एक एक करके देखते हैं। जैसे आपने कुछ UNIVERSITY जो है आपने सेलेक्ट नहीं की होगी, कुछ कोर्सेज आपने सेलेक्ट नहीं किए होंगे, तो इसको आप चेंज कर सकते हैं। जैसे और भी आपको UNIVERSITY ऐड करनी है तो आप मल्टीपल UNIVERSITY ऐड कर सकते हैं, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है इसका। कौन-कौन सी और UNIVERSITY आप ऐड कर सकते हैं इसके बारे में भी बताते हैं। तो आप और भी अगर UNIVERSITY ऐड करना चाहते हैं, कोर्सेज ऐड ऑन करना चाहते हैं, तो कोई उसका एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। लेकिन एक कंडीशन है इसमें कि पेपर कोड अगर दो तक है, जैसे आपने C O Q P twelve select किया और इलेवन आपने नहीं किया लेकिन अब आप करना चाहते हैं, तो सी ओ क्यू पी इलेवन आप करिए, ठीक है। टोटल फीस जो है दो कोड की ये है twelve hundred for general category. And आप सपोज कि एक और कोई कोड ऐड ऑन करना चाहते हैं, C O Q P zero one करना चाहते हैं या ट्वेंटी टू करना चाहते हैं, तो कोई अगर आप एक और एक्स्ट्रा कोड अगर आप लेंगे तो सिक्स हंड्रेड एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा आपको। तो अगर आपको कोई और भी कोड सेलेक्ट करना है कर सकते हैं आप। तो UNIVERSITY आप ऐड कर सकते हैं, कोड आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपका कोड जो है केवल एक से दो ही है, UNIVERSITY और ऐड करनी है तो कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। एंड कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं कि जिन्होंने ऐसे UNIVERSITY को उन्होंने फिल कर दिया है, ऐसे कोर्सेज को फिल कर दिया है जिसके लिए वो एलिजिबल नहीं है। जैसे टिस में एक कोर्स है ओ डी सी एल, ठीक है ना। तो अगर आपके लिए एलिजिबिलिटी आपके पास नहीं है और आपने फिल कर दिया है तो इसको डिलीट कर भी सकते हैं, और अगर आप नहीं भी करेंगे तो कोई इशू नहीं है, ठीक है ना। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट UNIVERSITY और कोर्सेज आप ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका जो डाउट है वो है मीडियम ऑफ एग्जाम को लेकर। मीडियम ऑफ एग्जाम में या तो आपने हिंदी सेलेक्ट किया होगा या आपने इंग्लिश सेलेक्ट किया होगा। बहुत सारे कमेंट में ये डाउट आ रहे हैं कि टिस में जो है अगर हिंदी सेलेक्ट किया है तो क्या वहाँ पे हम एलिजिबल होंगे कि नहीं, या फिर डीएवी इंदौर वहाँ पे अगर हिंदी सेलेक्ट किया तो हम एलिजिबल हो पाएंगे कि नहीं। तो देखिए, किसी भी UNIVERSITY की ये डिमांड नहीं है कि लैंग्वेज में आपका क्या सब्जेक्ट हो, हिंदी हो कि इंग्लिश हो। तो आप मीडियम जो है कोई सा भी चूज कर सकते हैं। एंड पेपर आएगा कैसे, जो लैंग्वेज सेक्शन है ये या तो हिंदी में है या तो इंग्लिश में है, ये ऑप्शन है आपके पास, और इसीलिए जो है आपसे पूछा जा रहा है। अगर आपने हिंदी सेलेक्ट किया है, हिंदी ग्रामर के क्वेश्चन, मुहावरे, लोकोक्ति, ये सारी चीजें आएंगी। इंग्लिश सेलेक्ट किया, one word substitution, idiom, phrases, English grammar के क्वेश्चन आएंगे इंग्लिश में। लेकिन जो क्वांट और जो रीजनिंग और डीआई है, ठीक है, सी ओ क्यू पी इलेवन के लिए जीएस और कंप्यूटर है, ये सभी जो है ये पेपर बाइलिंगुअल होगा, ठीक है ना। एंड बाइलिंगुअल किस तरीके से होगा, देखिए 2022 में क्या हुआ, ये जो लैंग्वेज सेक्शन है हिंदी या इंग्लिश, ठीक है, इसमें तो जो आपने सेलेक्ट किया होगा उसी लैंग्वेज में था। आप पेपर, आप मीडियम कोई सा भी सेलेक्ट करिए। 2022 में एनटीए ने कैसे पेपर दिया था, क्वांट और रीजनिंग दोनों के क्वेश्चन बाइलिंगुअल थे, मतलब इंग्लिश भी शो हो रही थी साथ साथ में हिंदी भी शो हो रही थी। लेकिन 2023 में पता है कैसे आया था, अगर आपने हिंदी सेलेक्ट किया है तो पूरा पेपर क्वांट और रीजनिंग भी जो है ना ये हिंदी में था, और अगर आपने इंग्लिश सेलेक्ट किया है तो क्वांट इंग्लिश में और रीजनिंग और डीआई भी इंग्लिश में, जीएस कंप्यूटर भी इंग्लिश में था। लेकिन ये जो क्वांट और रीजनिंग जो अदर सेक्शन है लैंग्वेज को छोड़कर, इसमें लैंग्वेज चेंज का ऑप्शन रहता है, ठीक है ना। फॉर पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, इसीलिए एनटीए ने कहा है कि पेपर बाइलिंगुअल होगा, लैंग्वेज के लिए वो बस आपसे पूछ रहे हैं। तो अब 2024 में क्या होगा तो कुछ भी कंफर्म नहीं कहा जा सकता, या 2022 जैसे भी हो सकता है। मैथ और रीजनिंग के जो क्वेश्चन होंगे दोनों साथ साथ हिंदी और इंग्लिश में भी शो होंगे, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि अगर आपने हिंदी सेलेक्ट किया है तो पूरा ही पेपर हिंदी में आ जाए, लेकिन क्वांट और जो रीजनिंग होगा हिंदी में अगर आता भी है ना तो वहाँ लैंग्वेज चेंज का ऑप्शन होगा, लैंग्वेज चेंज का ऑप्शन होगा, आप पर्टिकुलर क्वेश्चन को जो है लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका डाउट था ये था कि और भी हम UNIVERSITY कैसे सेलेक्ट करें, कौन कौन सी UNIVERSITY सेलेक्ट करें और मल्टीपल कोड सेलेक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं आप, and most important doubt medium of exam को लेकर था, ठीक है।
एंड अब एक लास्ट डाउट ये रह गया था कि कौन-कौन सी UNIVERSITY और हम सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने या तो केवल टिस को सेलेक्ट किया है या फिर केवल डीएवी इंदौर को सेलेक्ट किया है। आप और भी ऐड ऑन करना चाहते हैं तो कौन-कौन सी UNIVERSITY ऐड ऑन कर सकते हैं। तो देखिए, अगर टिस की बात करें, Tata Institute of Social Science, तो इसमें एक कोर्स है एम एच आर एम, ये आप सभी ने जो है इसको सेलेक्ट किया होगा एम एच आर एम। नेक्स्ट है O D C L। O D C L के लिए एक्सपीरियंस की नीड है। एम एच आर एम का कोड क्या है, सी ओ क्यू पी ट्वेल्व, इसको आप सेलेक्ट किए होंगे। नेक्स्ट है ओ डी सी एल, ठीक है ना, इसके लिए क्या चाहिए, वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। डिटेल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ वेबसाइट पे मेंशन है। नेक्स्ट ये एनालिटिक्स वाला जो कोर्स है इसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन को सेलेक्ट कर सकते हैं, paper code C O Q P eleven. And master of arts in development studies, इसमें भी प्लेसमेंट ठीक है तो C O Q P eleven select कर सकते हैं। तो ये तो टिस का हो गया। नेक्स्ट एक और UNIVERSITY हमने आपसे बताया था और ये था Arun Jaitley National Institute of Financial Management. हमने जब स्टार्टिंग में टॉप कॉलेज वाली जो वीडियो बनाई थी उसमें हमने आपको इसका नाम बताया था, लेकिन उस टाइम ये शो नहीं कर रहा था। तो आप Arun Jaitley National Institute of Financial Management इसको भी ऐड कर सकते हैं। और एक UNIVERSITY थी triple M U T, Madan Mohan Malviya University, इसको भी हमने आपको बताया था, लेकिन हमने इसको प्रेफरेंस में नहीं रखा था क्योंकि जो ट्रिपल एम यू टी है स्पेशली ये बीटेक के लिए फेमस है। और हमने जो एक वीडियो बनाई थी, ये फिफ्थ जैन को जो है हमने एक वीडियो बनाई थी टॉप कॉलेज वाली, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में हमने एक TELEGRAM CHANNEL का लिंक शेयर किया हुआ है, उस पर आपको ये मिल जाएगा। तो आप एक बार देख लीजिएगा कि और कौन-कौन सी UNIVERSITY सेलेक्ट कर सकते हैं। टिस में तो हमने आपको बता दिया कौन-कौन से कोर्सेज सेलेक्ट कर सकते हैं आप, ठीक है। Arun Jaitley National Institute of Financial Management हमने इस वीडियो में बताया था, लेकिन उस टाइम वो शो नहीं हो रहा था, तो आपने अगर उस टाइम फॉर्म फिल किया तो ऐड नहीं किए होंगे आप। तो करेक्शन विंडो में आप Arun Jaitley National Institute of Financial Management भी ऐड कर दीजिएगा। और मदन मोहन मालवीय टेक्निकल UNIVERSITY, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एमबीए में 29 स्टूडेंट का प्लेसमेंट जो है ये हुआ है 8.5 लाख पे। ये I think last 4 to 5 year में ये हाईएस्ट प्लेसमेंट और पैकेज ये मिला हुआ है triple M U T M B A में। इसलिए हमने आपको कहा था कि इसको आप प्रेफरेंस में नहीं भी रख सकते हैं। तो UNIVERSITY बहुत ही अच्छी है, लेकिन स्पेशली जो है ये बीटेक के लिए है, लेकिन इस बार जो है काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ है। चलिए then CUET PG से रिलेटेड अगर कुछ भी अपडेट आता है टेलीग्राम पे आपको शेयर करते हैं। देखिए जितनी भी इंफॉर्मेशन है और जितने भी एनटीए की अपडेट हैं ये सब कुछ जो है डिस्क्रिप्शन में हमने एक TELEGRAM CHANNEL का लिंक शेयर किया हुआ है, यहाँ पे सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहेंगे, ठीक है ना। तो इसको आप ज्वाइन कर लीजिए और जैसे ही कुछ भी अपडेट होता है टेलीग्राम और यूट्यूब पे अपडेट करते हैं आपको।